हाय गाइस, हेलो बच्चे पार्टी, कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सभी बच्चे काफी अच्छे होंगे। My dear students, मैं Vinod Kumar बहल आप सभी बच्चों का अपने इस चैनल में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के सामने हूं, पहले टॉपिक बता देता हूं, फिर उसके बाद तुम्हें वीडियो कंटिन्यू करनी है नहीं करनी तुम्हारी मर्जी। यार 45 दिन का टाइम रहता है लगभग, कैसे रहता है वो भी बताऊंगा। और मैं फिजिक्स पढ़ाता हूं तो मुझे ये चीज तुम्हें डिकोड करानी है कि भाई 200 में से 200 नंबर कैसे लेके आने हैं हमें अपने सीयूईटी में इन 45 दिन में। ओहो भाई पहले ही कांड हो गया, चलो कोई ना। तो यार आप ध्यान से देखो बच्चे, cuet 2023, ठीक है ना, एज पर एनटीए 21 मई से हमारे एग्जाम चालू होंगे। दो दिन हमारे पास मार्च में रहते हैं, 30 दिन हमारे पास अप्रैल में रहते होंगे, ठीक है ना, और 20 दिन हमारे पास मई में है। तो वैसे बावन दिन, मैं 45 दिन मान के चलता हूं। इन 45 डेज में मुझे कुछ इस तरीके से काम करना है कि 200 में से 200 नंबर आ जाए। अब क्या होता है ना, बहुत बच्चों ने सोचा है कि यार ये तो बहुत आसान है, चलो लास्ट के एक हफ्ते में बैठ के पढ़ लेंगे, हो जाएगा। देखो आसान है, पर इतना भी नहीं आसान है कि लास्ट के एक हफ्ते में बैठ के पढ़ोगे तो हो जाएगा। तुम घर पे अभी कर ही क्या रहे हो यार, तुम्हारे पास 45 डेज का टाइम है, और जब तुमको पता है कि तुम्हारे पास 45 डेज का टाइम है, so why not you, why not you capture this opportunity, इसको क्यों मिस करते हो? देखो सबसे बड़ी बात क्या है सर, पढ़े कैसे? आप ट्वेल्थ अभी रिसेंटली देकर आए हो, तो ये तो बात ही नहीं है कि आपको आती नहीं है चीजें। ग्यारहवीं तो पढ़नी नहीं है आपको सीयूईटी में, जब आपको पढ़ना ही सिर्फ ट्वेल्थ ट्वेल्थ है तो ये तो पढ़ के आ चुके हो, आप बोर्ड दे चुके हो। तो चीजों को जब हम रिवाइज करेंगे तो रिवाइज तो होती रहेगी चीजें, लेकिन यार एमसीक्यू बेस्ड टेस्ट है तो ज्यादा से ज्यादा भैया एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करना मस्ट है। जितनी ज्यादा मैं एमसीक्यू की प्रैक्टिस करता रहूंगा उतना ज्यादा मेरे लिए बेस्ट है। सर एमसीक्यू की प्रैक्टिस कहां से करें? देखो भाई, मैंने आप लोगों को इसी चैनल पे बोर्ड्स के बहुत सारे एमसीक्यूज करा रखे हैं। सर अगर बोर्ड्स के एमसीक्यूज आने वाले होते तो सीयूईटी का एग्जाम अलग से क्या होता? देखो बहुत हाई लेवल नहीं है, बोर्ड से थोड़ा लेवल ऊपर है, बट बहुत हाई लेवल नहीं है। बट मैं आप लोगों को सजेस्ट करता हूं कि आप एक काम करो यार, आप ना नीट के पीवाईक्यूज कर लो। सर पेपर सीयूईटी का पीवाईक्यूज नीट के बोल रहे हो, अरे भाई क्वेश्चंस है ना भाई, तुम लोग क्वेश्चंस करोगे तो तुम्हें फायदा ही मिलेगा ना, उससे नुकसान नहीं मिलेगा। और तुम जेई मेंस के जितने तुमसे बनते हैं उतने पीवाईक्यूज कर लो। अब इससे क्या होगा ना, तुमको बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलता है आपको, कोड VKARMY यूज करोगे तो वहां से भी आप बहुत सारे एमसीक्यूज कर सकते हो, बहुत सारे, मतलब एक दो नहीं बहुत सारे एमसीक्यूज आप वहां से कर सकते हो। ये फैक्ट है भाई, ठीक है ना। और मैं इस चैनल पे आपको दबा के एमसीक्यूज कराने वाला हूं Special Classes पे, अलग अलग जगह पे। तो इस समय पे हमारा टारगेट क्या रहना चाहिए कि यार 45 डेज का टाइम है, यार 45 डेज का टाइम है, इन 45 डेज में 15 चैप्टर्स करने हैं। तो जब करने 15 चैप्टर्स है तो दो इंटू पंद्रह यानी 30 डेज में टारगेट बनाओ कि हमें अपने चैप्टर्स करने। अब प्रॉब्लम क्या आती है, इन 30 डेज में जब हम पढ़ रहे होते हैं तो हम इसमें एक भी दिन मॉक टेस्ट नहीं देते, ये सोच के कि यार लास्ट में दे देंगे जब सिलेबस कंप्लीट होगा। मैं सच कह रहा हूं, 45 दिन तक यानी 21 मई तक भी तुम्हारा सिलेबस उस हिसाब से कंप्लीट नहीं हो पाएगा जिस हिसाब से तुम चाहते हो। तो इस बीच आपको मॉक टेस्ट भी देने चाहिए और मॉक टेस्ट देने भी पड़ेंगे। इस बीच आपको मॉक टेस्ट देने भी चाहिए और आप लोगों को मॉक टेस्ट देने भी पड़ेंगे। तो आपने क्या करना है बच्चों, ये जो लास्ट के ये जो 30 डेज है ना, आप जब ये 30 डेज में 15 चैप्टर कर लोगे तो आपके पास जो मॉक टेस्ट के लिए टाइम बचेगा वो 15 दिन है। यानी हम उन 15 दिन में हम उन 15 दिन में करीब करीब 6 मॉक टेस्ट तो प्रैक्टिस कर रहे होंगे। लेकिन कोशिश ये करना कि यहां पर भी दो मॉक टेस्ट। अभी मॉक टेस्ट का मतलब क्या है कि आप पीवाई क्यूज कर लो, प्रीवियस ईयर कर लो, मतलब जो पीवाई क्यूज जो पहले एनटीए ने रिलीज करे थे, छह फेजेस में पेपर हुआ था, वहां से पेपर आप उठा लो। आपको पता है बुक्स भाई मैंने भी सजेस्ट करी है, बहुत सारे और लोगों ने भी सजेस्ट करी है। तो आप कोई भी सैंपल पेपर उठाते हो सब में सेम ही तरीके के क्वेश्चन होते हैं, क्वेश्चन अलग किसी में नहीं होते हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो मैं आप लोगों से सिर्फ इतना ही कह रहा हूं यार कि इस समय पे अगर आप देख पा रहे हो तो आपने क्या करना है भाई, आपने एक आपने बैठ के टाइम वेस्ट नहीं करना, एक स्ट्रैटेजी बतानी है, बनानी है कि भैया मुझे कौन से चैप्टर आते हैं। शुरुआत करो उन चैप्टर से जो आपको आते हैं। मान लो चैप्टर वन अच्छे से आता, उठा लो चैप्टर वन भाई, उसकी क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो, एटलीस्ट एक चैप्टर तो हो गया ना तुम्हारा। तो अब तुम्हें लगता है कि चैप्टर वन मेरा डेढ़ दिन में रेडी हो जाएगा, तो वो आधा दिन मत लगाओ ना, वो आधा दिन के साथ आप किसी और चैप्टर को दे दो, किसी और को ढाई मिल जाएंगे जो तुम्हें नहीं आता है। चैलेंज कहां से आएगी भाई? चैलेंज वाला पार्ट यह है कि जो रिड्यूस्ड वाला पार्ट है, अब रिड्यूस्ड वाला पार्ट हर एक चैप्टर से कुछ कुछ तो मिसिंग है, लेकिन लेकिन आपका मेन जो मिसिंग है वो न्यूक्लियाई चैप्टर से मिसिंग है और उधर आपका सेमीकंडक्टर से मिसिंग है। तो ये दोनों चैप्टर्स आपको मैं तरीके से पूरे विद डिटेल कराने वाला हूं, करा भी रहा हूं, आपको अच्छा भी लगेगा, ठीक है ना। तो मैं सिर्फ इतना ही कहूंगा कि भाई ये रिड्यूस्ड वाले पार्ट को तो जरूर जरूर करना है, क्योंकि जितना मैंने एनालाइज किया है ये रिड्यूस्ड वाले पार्ट से क्वेश्चन आएगा ही आएगा, क्योंकि आपने बोर्ड्स में पढ़ा नहीं है। तो एनटीए ये चाहेगा कि यार एक बार इनको टेस्ट कर लेते हैं, एटलीस्ट यहां से तो क्वेश्चन पता करके देख लेते हैं कि भाई बच्चा क्या चाह रहा है। तो मेरी आप लोगों से क्या डिमांड है वो ये है कि भाई एक स्ट्रैटेजी बनाओ कि कब आप लोगों को, अगर आपको चाहिए कि सर आप बता दो, प्लानर दे दो, इस दिन ये कर ले, इस दिन ये कर ले, लेकिन हम खुद से बनाएंगे ज्यादा बेटर है। एक प्लानर बनाओ कि 45 दिन में से हम 30 दिन हम ये ये चैप्टर इस इस दिन करने वाले हैं, ये हाई वेटेज है, वो मैं बता दूंगा कौन सा कितना वेटेज चैप्टर है। उसके बाद आपको ये देखना है कि कौन से चैप्टर से क्या रिड्यूस्ड पार्ट है। तो मैंने हाल ही में एक वीडियो डाली थी जिसमें लिखा हुआ था 2024 की थी वो, जिसमें लिखा था रिड्यूस्ड पार्ट, वहां से आप वो सारे रिड्यूस्ड पार्ट उठा लो और वो सारे रिड्यूस्ड पार्ट या तो सर्च करके आगे Vinod Kumar बहल लिख दो तो आपको वो वीडियो मिल जाएगी। अदरवाइज जो है ना आपको वैसे भी यहां पर मैं करा रहा हूं टाइमली, आपको पूरा प्लानर मिल जाएगा। गॉट इट गाइस? एक तो रही ये वाली बात। दूसरी बात क्या है बच्चे, जैसे ही आप वो रिड्यूस्ड वाला पार्ट कर लेते हैं उसके बाद जो आपने पढ़ रखा है उसको रिवाइज करना है, बहुत सारे एमसीक्यूज करने हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि अब इस बार डेरिवेशन तुमको याद नहीं रखने, सिर्फ फॉर्मूलाज। तो हाँ यार, फॉर्मूलाज को आपको, सारे फॉर्मूलाज को आपको टाइम टू टाइम करने हैं। सर कहां से मिलेंगे? जो डिलीटेड पोर्शन है उसको छोड़ के बाकी सभी चीजों के फॉर्मूलाज इस चैनल पे मैंने दो दो बार करवा रखे हैं, तो आप एक बार उसको भी गो थ्रू कर सकते हैं। बाकी मैं रिवाइज तो करवा ही रहूंगा। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। सीयूईटी के हिसाब से जो भी आपका 15 चैप्टर का ये कंटेंट है, आप सभी बच्चों को इसको फॉलो करना है, वीडियो को लाइक करना है, दोस्तों के साथ शेयर करना है, कमेंट करके बताना है और क्या नीड है तुम्हारे और क्या डिमांड्स है तुम्हारे और तुम्हें कैसी लगी ये वीडियो। इस समय पे अब जैसे बोर्ड्स में मदद करी थी तो भैया सीयूईटी में भी हम सारे लोग, ये जो आपका पैनल है ये दिन रात मेहनत कर रहा होगा और तुम्हारे साथ दिन रात खड़े रह के हम लोग काम कर रहे होंगे। और जो हमने वहां पर तुमने प्यार दिखाया था, हमने काम किया था, हमने मेहनत करी थी, यहां पर तुम अपना प्यार दिखा रहे होगे और हम काम कर रहे होंगे, अपनी मेहनत कर रहे होंगे। और भैया सीयूईटी से रिलेटेड जो भी अपडेट्स होगी वो सब आपको सबसे पहले इस चैनल पर मिल रही होगी। तो भैया चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मुलाकात करेंगे आपसे आप ही की अगली वीडियो में। टिल देन आज के लिए इतना ही। ऑल द वेरी बेस्ट बच्चे party, bye guys, bye and yes, जय हिंद।